दोस्तों, वैसे तो डोनाल्ड Trump को प्रेसिडेंट के तौर पे आप फॉर्मल मैनर में तब देख पाएंगे जब इनका शपथ ग्रहण का जो समारोह है वो कंप्लीट हो जाएगा 20 जनवरी को। बट जब से ये इलेक्शन रिजल्ट्स आए हैं जिसमें क्लियर हो गया कि डोनाल्ड Trump अब दूसरा अपना टर्म कंप्लीट करेंगे, राइट। तो ऐसी परिस्थितियों में आप क्या देखते हैं कि एकदम से Europe में खलबली मच गई है। UkraineWar को लेकर के रशिया बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक हो चुका है कि चलो ठीक है, डोनाल्ड Trump आ गया, अब युद्ध खत्म होगा और हम कहीं ना कहीं अपर हैंड पे रहने वाले हैं। बट वहीं पर अभी एक रिपोर्ट रिलीज होती है जिसमें यह बताया गया कि डोनाल्ड Trump ने व्लादिमीर पुतिन से फोन कॉल किया और उस फोन कॉल के दौरान इनकी बातचीत हुई। बट वहीं पर क्या चीजें रिवील हो रही हैं कि रशियन एजेंसी या रशियन स्टैब्लिशमेंट ये कह रहा है कि ऐसी कोई बातचीत नहीं हुई है। अब सवाल यह है कि जो रिपोर्ट रिलीज हुई है उसमें क्या बातें निकल के आ रही हैं और साथ ही साथ डोनाल्ड Trump ने अपनी तरफ से इस रिपोर्ट के थ्रू हमें क्या आइडिया लगेगा कि डोनाल्ड Trump ने क्या प्लान तैयार किया है, कैसे ये रशिया UkraineConflict को टैकल करेंगे। क्योंकि सीधी बात है कि इन्होंने अपने इलेक्शन कैंपेन के टाइम पे कहा था कि रशिया के इस कॉन्फ्लिक्ट के साथ में यूक्रेन को हम बहुत सारा पैसा दे रहे हैं और उसके चलते हम बहुत ज्यादा बर्बाद हो रहे हैं। तो उन चीजों को हम यहां पर डिटेल में देखेंगे और साथ ही साथ मैं बता दूं ये रिपोर्ट सही हो या गलत, बट पॉइंट यह है कि यहां पर अपर हैंड किसका दिखाई पड़ रहा है वो हम लास्ट में कंक्लूड करेंगे। तो इस मंत्र का क्या है मूल वो हम समझेंगे। पर इससे आगे हम पढ़े, देखो UPSC फाउंडेशन कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें आप संकल्प जो कि English और Hindi में है और टाइटन English में 2026 के लिए जो लोग टारगेट करके चल रहे हैं ज्वाइन कर लें। 2025 के लिए जो एस्पिरेंट्स हैं वो Prahar 2025 Hindi sorry English and Hindi और टाइटन English में ज्वाइन कर सकते हैं। रेट आपकी मात्र लगभग 8000 रुपए, राइट। इसके अलावा इसमें आपको लाइव एंड रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी जिसमें आपको डाउट क्लियरिंग भी होती रहेगी। इसके अलावा सी सेट की क्लासेस भी है, डेली एमसीक्यूज और मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, और साथ ही साथ आपको कंटेंट भी डिटेल में अवेल, अवेल कराया जाएगा। Admissions are open, explore description box, ठीक है। अब देखो बात ऐसी है कि डोनाल्ड Trump ने पुतिन को कॉल किया, बट वही बात है कि हाँ जी रशिया की तरफ से इस चीज को डिस्कार्ड किया जा रहा है। बट ये कॉल हुआ तो रिपोर्ट में क्या बातें आई, तो पहला पॉइंट तो ये कहा कि भैया वॉर है ना उसको बढ़ावा मत दो। डोनाल्ड Trump ने व्लादिमीर पुतिन को कहा कि भाई आप वॉर को बढ़ावा मत दो। दूसरा ये कहा कि अगर आप वॉर को बढ़ावा दोगे तो देखो हमारी अच्छी खासी मिलिट्री प्रेजेंस है कहां पर, यूक्रेन में। इसका मतलब ये हो गया कि एक तरीके से व्लादिमीर पुतिन को डोनाल्ड Trump की तरफ से गई धमकी कि भाई आप यहां पर एस्केलेशन करोगे तो ठीक बात नहीं होगी। फिर उसके बाद में तीसरी बात कही कि हमें टॉक्स पर रिलाई करना चाहिए ना कि वॉर पर। That means diplomacy is the only, only way out, way ahead, जो कि हम भी कहते हैं। देखो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी कई बार कह चुके हैं। फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि देखो यहां पर जमीन के मामले में बहुत बड़ा हिस्सा रशिया ने ऑक्यूपाई कर रखा है, किसका, यूक्रेन का। तो ऐसे में बोला आपके पास में जमीन है तो क्यों ना उस जमीन को हम एक बफर जोन के तौर पे डेवलप कर दें। इसके चलते एक तरफ यूक्रेन हो गया और जो जमीन रशिया ने रोक रखी है उस जमीन को बफर डिक्लेयर कर दें, और दूसरी तरफ रशिया, तो दोनों के बीच में फर्दर कभी एस्केलेशंस नहीं होंगे। तो ये जमीन वाली बात भी कहीं ना कहीं उस रिपोर्ट में हाईलाइट हुई। तो ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स यहां पर निकल के आए कि भाई डोनाल्ड Trump किस तरीके की अप्रोच से चल रहे हैं एज पर that report, जिसको रशिया ने डिनाई भी किया है। बट वहीं आगे बढ़ के हम देखें ना तो डोनाल्ड Trump के जो प्रोमिसेस थे ना वो हमें याद रखने होंगे कि क्या सोच करके उन्होंने कहा था। अब यहां पर यह देखना होगा कि जो भी ये हमने फोर पॉइंटर्स देखे, इनके इंप्लीमेंटेशन में कौन-कौन सी चीजें असर डालने वाली हैं। तो वो संख्या में है तीन, तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को हमें समझना होगा। सबसे पहली चीज कि Trump का प्लान क्या है, क्या वाकई में वो यूक्रेन को डिफेंड नहीं करना चाहते या इसका सोल्यूशन चाहते हैं। उसके लिए अगर हम थोड़ा डीप डाइव करें तो इन्होंने, डोनाल्ड Trump ने जो बोला वो मैंने बताया आपको कि एक बहुत बड़ा हिस्सा यूक्रेन का रशियन आर्मी के अंडर में है, जिसको एक बफर स्टेट के तौर पे या बफर जोन के तौर पे डेवलप किया जाए। इसका लेंथ होगा लगभग 1200 किलोमीटर का। इससे क्या हो जाएगा कि फर्दर कोई एस्केलेशंस होंगी तो उसके पहले बफर जोन वाला एरिया कहीं ना कहीं सेटल डाउन कर देगा मुद्दे को। अब यहां पर हमें थोड़े एंगल समझने होंगे कि इस डील को लेकर के जो बफर जोन बनाने की बात है उसमें यूके, फ्रांस, जर्मनी जैसे जो यूरोपियन कंट्रीज हैं वो बिल्कुल भी सहज नहीं होंगे कि भाई किस मामले में आप इस तरीके का सेटलमेंट कर रहे हो। वहीं पर यूक्रेन भी इस बात को लेकर के क्यों राजी होगा, क्योंकि यूक्रेन की जमीन चली जाएगी भाई बफर जोन के मामले में, इस चक्कर में। तो ऐसे में रशिया को तो यही तो चाहिए था कि हमें आइसोलेशन चाहिए है Europe की तरफ से। तो ऐसे में अगर यूक्रेन की जमीन जाकर के बफर जोन क्रिएट होगा तो वो यूक्रेन की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी का या टेरिटोरियल जो उनका खुद का आ, है रोल वो कहीं ना कहीं मिनिमाइज हो जाएगा। इसके अलावा देखा जाए तो यूक्रेन को यहां पर यह दिलासा दिया जा सकता है। वैसे पहले तो ये बोल दें कि आप एक काम करो, नेटो की ज्वाइन करने की बात तो आप करो खत्म। क्यों? क्योंकि यहां पर बफर जोन अगर क्रिएट होगा तो रशिया भी तो अपनी कंडीशन पुट करेगा कि भाई यूक्रेन हमारे दरवाजे पर नेटो ज्वाइन करके और हमारे दुश्मनों को लेकर के आने की कोशिश कर रहा है, तो वो चीज पहले खत्म होनी चाहिए। तो नेटो की बिड है वो यूक्रेन की खत्म हो जाएगी। बट आगे अगर हम नजर डालें तो यूक्रेन भी फिर वहां पर यूएसए के सामने कुछ डिमांड रख सकता है कि भाई आप हमें कोई गारंटी दोगे रशिया फिर बाद में कभी अटैक ना करे हम पे। तो ऐसी परिस्थितियों में हो सकता है कि यूएसए अपने हथियार या कोई न्यूक्लियर वेपन इनको प्रोवाइड कर दे, जिससे क्या हो कि यूक्रेन के पास में डेटरेंस आ जाए कि हाँ भाई रशिया जो है वो कभी अटैक नहीं करेगा। भाई सीधी बात है, रशिया ने अटैक क्यों कर दिया? अगर यूक्रेन के पास न्यूक्लियर वेपन होते, बहुत सारा डिबेट छिड़ा था इस बात पे कि रशिया ने अटैक इसलिए किया कि यूक्रेन कमजोर था। बट आज के टाइम पे यूक्रेन इस बात के लिए बार बार कह रहा है कि या तो हमें नेटो का ज्वाइन कराओ या फिर हमें न्यूक्लियर प्रोवाइड करो। तो ऐसे में ये कुछ डिबेट वाली चीजें हो सकती हैं। बट अगेन कि रशिया क्या यूक्रेन का आर्मामेंट स्वीकार करेगा?
तो ये पहला फैक्टर है। दूसरा फैक्टर है भाई, यहां पर जो बाइडन के पास में अभी सत्तर दिन के लगभग बच रहे हैं। इन सत्तर दिनों के अंदर जो बाइडन अपनी तरफ से कर सकते हैं एफर्ट्स कि भाई कैसे भी करके यूक्रेन के पास में ऐसा कुछ चला जाए जिससे कि वो रशिया को रोक सके, इसमें डिसाइसिव रोल प्ले कर सके, क्योंकि डोनाल्ड Trump जो है वो अपना स्टेटमेंट क्लियर कर चुके हैं कि मैं रशिया यूक्रेन में वॉर में ज्यादा अपना इन्वॉल्वमेंट नहीं दिखाऊंगा। तो आपको क्या दिखाई पड़ता है यहां पर कि बाइडन जो है वो डोनाल्ड Trump के साथ में एक तो मीटिंग कर रहे हैं जिससे कि अपने सक्सेसर को अपने साइड में ला सकें कि भाई आपने चुनाव के टाइम पे जो बोला that was okay, but अभी आप थोड़ा सा समझो कि परिस्थितियां यूक्रेन के फेवर में हमें बनाए रखनी है, ऐसे में आपने जो कहा उसको करने की जरूरत नहीं है। बट वही बात है, Donald Trump is Donald Trump, करे ना करे कोई गारंटी नहीं है। इसके अलावा डोनाल्ड Trump ने भी अपनी तरफ से कुछ सिग्नल देना स्टार्ट कर दिया है कि भाई वो यूक्रेन को वाकई में ज्यादा सीरियस नहीं लेने वाले हैं, वो चाहते हैं कैसे भी करके मामला रफा दफा हो, शांति स्थापित हो। इसके एग्जाम्पल के तौर पे देखो, निकी हेली, माइक पॉम्पेओ, ये प्रो you, pro Ukraine approach वाले इंडिविजुअल्स थे, उनको आते ही डोनाल्ड Trump ने हटा दिया। हटाया तो रिजल्ट क्या हुआ, सिग्नल चला गया। अब जो बाइडन क्या कर सकते हैं डोनाल्ड Trump अगर नहीं माने तो इनके पास में कुछ ऑप्शंस हैं। नंबर वन की बात करें तो वो न्यूक्लियर वेपन दे सकते हैं, जो मैंने आपको बताया, आर्मामेंट कर सकते हैं यूक्रेन का कि भाई मेरे पास में सत्तर दिन का टाइम बचा है, बीस जनवरी से पहले पहले जितना मैं हेल्प कर जाऊं वो पहले पहले कर जाऊं। दूसरा ये है कि रशिया के कई वेपन्स को यूएसए ने फ्रीज कर रखा है, वो फ्रोजन वेपन है ना, वो भी दे सकता है, मतलब अगेन यूक्रेन का आर्मामेंट। और तीसरा तरीका कि यूक्रेन को एक और बेल आउट दे दिया जाए, बहुत बड़ा अमाउंट दे दिया जाए। अभी तक लगभग एक सौ पचहत्तर बिलियन डॉलर के लगभग अमाउंट यूक्रेन को दिया जा चुका है यूएसए की तरफ से, तो ये अपने आप में बहुत बड़ा अमाउंट आप समझ लीजिए, राइट। पाकिस्तान तो बेचारा दो तीन बिलियन डॉलर के लिए भिखारी की तरह भटकता रहता है, कोई देता ही नहीं है पर उसको। खैर खैर ये हो गया हमारा। तो जो बाइडन इन चीजों को एक्सप्लोर कर सकते हैं, बट अगेन कि इन चीजों में उनको अप्रूवल किसका लेना पड़ेगा, यूएस कांग्रेस का। अब यूएस की कांग्रेस में हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के अभी इलेक्शन हुए हैं प्रेसिडेंट के साथ में, मैंने बताया आपको, पढ़ाया था या बातों बातों में मैंने बहुत चीजें क्लियर की है। और दूसरी तरफ सेनेट की बात भी करें तो वहां पर भी वन थर्ड मेंबर्स का इलेक्शन हुआ है, और दोनों के अंदर चांसेस ये हैं कि जो मेजोरिटी है वो रिपब्लिकन्स के पास आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, डोनाल्ड Trump की पार्टी मेजोरिटी में आने वाली है। तो नेक्स्ट जो सेशन होगा वो जनवरी में होगा, तब तक जो बाइडन के पास में कांग्रेस में सपोर्ट रहेगा कि नहीं रहेगा, मामला यहां पर सवाल उठ गया। तो ये तीसरा फैक्टर है, तो जो बाइडन अपने एफर्ट डाल सकते हैं। फिर दूसरा फैक्टर, फिर तीसरा फैक्टर आता है, देखो कि इस यूक्रेन वाले मामले में Europe का पूरा सपोर्ट हमें पता है कि यूक्रेन को मिला हुआ है, और यह बात Europe के टॉप लीडर्स के द्वारा बार बार बोली भी गई है। बट यहां पर अभी के टाइम पे क्या डेवलपमेंट्स है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब कंप्लीट हुआ था तो उसका जो डे है, फाइनल डे, जिस टाइम पर आर्मिस्टाइज हुआ था, सीज फायर क्लियर हुआ था, जर्मनी ने एक तरीके से हथियार डाल दिए थे, अलाइज के सामने। तो उस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए यूके के प्राइम मिनिस्टर अभी गए हुए हैं फ्रांस। अब ऐसे में आप क्या नोटिस करते हैं कि ये जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का एंड था ना, इसके दिन यूके के प्राइम मिनिस्टर यूके में रहते हुए सेलिब्रेशन किया करते हैं या फिर उस दिन को मेमोराइज किया करते हैं, ट्रिब्यूट पे करते हैं इस पर्टिकुलर डे को। बट अब की बार फ्रांस में गए हैं, इसका मतलब देखो रशिया कितना एग्रेसिव है, Trump ने किस तरीके से अपने स्टेटमेंट दिया, क्या उसकी अप्रोच होने वाली है, इन चीजों से Europe बिल्कुल अलर्ट है। और इसी बात का यहां से एग्जाम्पल निकल के भी आता है। जर्मनी ने भी अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिए हैं। वो बात अलग है कि यहां पर बहुत सी आवाजें उठ रही हैं, जैसे डोनाल्ड Trump जीते तो Europe में यूक्रेन को ना सपोर्ट करने वाली पावर्स की आवाज उठने लग गई है कि भाई इतना पैसा बाहर है, वो खुद की इकोनॉमी को तो संभाल लो, इस तरीके के हालात हो रहे हैं। वहीं पर Europe की बात करें तो यूक्रेन को वो सपोर्ट कितना करेगा, आप खुद सोचो कि यूएसए अकेला कंट्री 175 बिलियन डॉलर के लगभग यूक्रेन को हेल्प के तौर पे दे चुका है और यूरोपियन यूनियन के अट्ठाईस सॉरी सत्ताईस कंट्रीज मिलकर के भी अभी तक 131 बिलियन डॉलर्स का ही सपोर्ट दे पाए हैं। तो क्या यूएसए के विड्रॉ करने के बाद में ईयू यूक्रेन की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए इतना फुल स्केल सपोर्ट कर पाएगा? तो ये बहुत बड़े सवाल है। बट एक चीज हमें यहां पर समझनी होगी कि चाहे सिचुएशन कुछ भी बन रही हो, यहां पर डोनाल्ड Trump ने एक तो खलबली मचा दी है, वहीं दूसरी तरफ इस समय यूक्रेन की तरफ से एक मैसेज दिया जा रहा है पूरी वर्ल्ड कम्युनिटी को कि भाई कैसे भी करके हम घुटने नहीं टेकने वाले हैं। आप देखो कि यूक्रेन रशिया वॉर को लगभग हजार दिन बीत गए, अब ऐसे में यूक्रेन और रशिया के बीच में ड्रोन फाइट चल रही है और अभी तक की सबसे बड़ी ड्रोन फाइट मानी जा रही है जितने भी अभी तक वॉर हुए उनमें, जिसके चलते यूक्रेन का यह मैसेज जा रहा है यूएसए को कि भाई आप साथ रहो या ना रहो, हम तो बिल्कुल स्ट्रांगली लड़ते चले जाएंगे। बट वहीं पर यूएसए का विड्रॉ करना क्या यूक्रेन को कमजोर नहीं करेगा? भाई 175 बिलियन डॉलर कोई छोटा मोटा अमाउंट थोड़े ना है भाई, 175 रुपए में किसी की कितनी हेल्प हो जाती है, है ना। वहीं पर रशिया के पास में अपना खुद का एक बैकअप प्लान है जिसमें नॉर्थ कोरिया से जो ट्रूप्स हैं वो रशिया के अंदर बिल्कुल स्टैंड बाई मोड पे, कभी भी उनको ट्रिगर देने की जरूरत है, वो रेडी है लड़ने के लिए। इसके अलावा देखा जाए तो डोनाल्ड Trump के द्वारा ये जो प्लान यहां पर रिपोर्ट के थ्रू रिलीज हुआ है या रिवील हुआ है, जो कि ऑफिशियली एक्सेप्ट नहीं हुआ है ना, ऑफिशियली कहीं ना कहीं इस बात के बारे में स्टेटमेंट्स आए हैं यूएसए की तरफ से, रशिया ने तो रिजेक्ट कर ही दिया। यहां पर एक चीज तो क्लियर है कि पुतिन को हमेशा प्लस प्लस ही दिखाई पड़ रहा है। कैसे? अगर ये डील यूक्रेन मान जाता है, मान लो एक बार यूक्रेन मान जाता है, तो भी रशिया के पास में बहुत सारी जमीन आएगी और रशिया यहां पर एक कहता है ना बुरी बुरी हार नहीं हारने वाला। वहीं दूसरी तरफ अगर यूक्रेन नहीं मानता है तो ऐसे में डोनाल्ड Trump अपना जो सपोर्ट दे रहा है वो विड्रॉ करेगा, तो यूक्रेन फिर वहां पर कितना सपोर्ट ले लेगा Europe से।
तो यहां पर व्लादिमीर पुतिन की एक बात यहां पर हमें जरूर ध्यान रखनी होगी कि जब 2022 में युद्ध शुरू हुआ था तो उस समय पुतिन ने कहा था कि ये वेस्टर्न सॉलिडेरिटी की बात करके ये लोग लड़ाई कर रहे हैं ना हमसे, बोले बिखर जाएगी, और यही कहीं ना कहीं अभी होता हुआ दिखाई भी पड़ रहा है। अब आप मुझे ये बताओ कि यूक्रेन ने भी अभी कुछ दिनों पहले रशिया के वेस्टर्न रीजन में एक पर्टिकुलर एरिया को कैप्चर किया था, थोड़ा सा अंदर जाकर के उस पर्टिकुलर एरिया का नाम बता दो। समझ गए? तो इस वीडियो में इतना ही था। आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर देंगे। Thank you very much for watching this video.